असलाम अलेकुम फ्रेंड्स मैं हूँ सना यूसफ अब हम बनाएंगे रायता आज हम रायता बनाना बताएंगे कोई लोग कदू का रायता बनाते हैं कोई बेंगन का बनाते हैं आज सिंपल रायता बनाएंगे जिसमें हम यूज करेंगे कुकमबर एक अदत खीरा पहले हमने दही को अच्छी तरह से फैंट लिया है, अब हम इसमें प्यास एड़ करेंगे, इसको मिक्स कर लेंगे, प्यास मिक्स करेंगे, उसके बाद हम हरी मिच्चे और टमाटर मिक्स कर देंगे, इसमें जो मिसाले हम इस्तमाल करेंगे, इसमें हम चाट मिसाला लेंगे, नमक लेंगे, काली मिर्च और पिसा हुआ जीरा, आपके अपनी मर्जी अगर आप काली मिर्च नहीं भी लेना चाहते तो कोई बात नहीं, आप सुरह मिर्च, रड मिर्च भी ले सकते हैं, हम पहले डालेंगे, चाट मिसाला, आप अपने हिसाब से डालिए, अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए, इसके बाद हम काली मिर्च, सब को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे सब को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम इसमें के ओपर जीरा भी डाल देंगे इसके ओपर हम जीरा डाल देंगे तो जी फ्रेंड्स हमारा रायता रेडी है बिल्कुल सादा और सिंपल रायता फ्रेंड्स ये रायता आप चावलों के साथ, सिंपल चावलों के साथ भी खा सकते हैं सादे चावलों के साथ, बर्यानी के साथ, पिलाओ के साथ जिसके साथ चाहें आप ये रायता खा सकते हैं अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर करें मेरा चैनल सब्सक्राइब करें दौाओं में याद रखिए अलाहाफेज